नमस्कार दोस्तों, आपका ONO Study ग्रुप चैनल पे आपका स्वागत है। आशा है कि आप लोग काफ़ी अच्छे ही होंगे और आप लोग की पढ़ाई भी काफ़ी अच्छी ही चल रही होगी। हो सकता है आज देखा जाए तो आज यूपीएससी का भी रिजल्ट आया होगा, आपने चेक भी किया होगा कि क्या क्या यूपीएससी में आप लोग का रिजल्ट रहा और इस बार कितने लोग प्रीलिम्स क्वालिफाई किए होंगे। और वो लोग जो भी लोग प्रीलिम्स क्वालिफाई हैं वो लोग तो मेंस की ओर लग ही जाए, और जिनका सी सैट में पेपर जो भी मैथ्स की वजह से जो छूटा होगा वो कंटिन्यूसली उस पर थोड़ा वर्क करना स्टार्ट करे और अब नेक्स्ट टाइम आप सी सैट में कभी उसमें फेल ना हो, क्योंकि सी सैट का मेजरली रोल उसमें क्या होता है कि मैथ्स, रीजनिंग और मैथ प्लस रीजनिंग तो रहता ही है और कॉम्प्रिहेंशन भी रहता है। तो इसमें मैथ और रीजनिंग का एक बेसिक रोल प्ले करता है इसमें, क्योंकि मैंने बहुत सारे दोस्तों से मैंने बात किया, उसका जी एस वन में तो बहुत अच्छा स्कोर हो रहा है, बट सी सेट में उसका मार्क्स कहीं ना कहीं वो क्वालिफाई नहीं कर पा रहा है, just because of the math और रीजनिंग प्रैक्टिस नहीं करते हैं। बट आप बेसिकली थोड़ा सा भी आप कंटिन्यूस वीडियो को वॉच करते हैं, मतलब थोड़ा सा आप uh, मेरे वीडियो को थोड़ा देखते भी हो तो आप उससे भी आप सी सेट क्वालिफाई कर सकते हो। आप कुछ भी प्रैक्टिस नहीं करना, जस्ट आप वीडियो में जो भी क्वेश्चंस कराए जा रहे हो उसके माध्यम से ही, और आप जितने आपके सारे प्रीवियस ईयर पेपर हैं सी सेट के, यदि उसको सॉल्व करते हो तो आपका वहाँ पे भी काम हो जाएगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं मैथ्स पढ़ा रहा हूँ और मैंने स्टार्टिंग पहला चैप्टर आप लोग को परसेंटेज पे डील किया था। परसेंटेज में मैंने ऑलमोस्ट काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी कराए, लगभग हंड्रेड क्वेश्चंस के आसपास मैंने कराए होंगे और बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चंस थे, तो उससे कहीं ना कहीं आप लोग को एक ओवरव्यू, एक आइडिया मिल गया होगा। आज मैं आप लोग के एक नया टॉपिक जो कि आफ्टर the percentage हम लोग को पढ़ना चाहिए, और वो है प्रॉफिट एंड लॉस। ये सब टॉपिक क्या होता है, परसेंटेज और प्रॉफिट लॉस, ये सब अर्थमेटिक का कहीं ना कहीं कोर है। अर्थमेटिक जो हम लोग पढ़ते हैं ये अर्थमेटिक का कोर माना जाता है। Percentage, profit loss, C I S I, ratio, इसी पर टॉपिक पूरा आधारित होता है। मतलब ये टॉपिक आपका यदि बेस अच्छा नहीं हुआ तो आप फिर पूरा का पूरा अर्थमेटिक में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाओगे। जो वो चाहे बीपीएससी का ही एग्जाम में क्यों ना हो, चाहे वो सीसेट का ही पेपर क्यों ना हो, चाहे वो सीडीएस का ही क्यों ना हो, चाहे एसएससी का ही क्यों ना रहे, आप ये सारे चीज़ को कहीं ना कहीं अच्छे तरीके से क्वालिफाई करने के लिए मैथ्स में आपको रेगुलर सही तरीके से प्रैक्टिस करना होगा और चीज़ों को समझना होगा, एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग लाना पड़ेगा, तभी आप वो चीज़ को टैकल कर पाओगे एग्जाम में। क्योंकि बहुत सारे मैंने ऐसे यूपीएससी एस्पिरेंट को देखा है जो सीसेट में ही रुकते हैं ज़्यादातर, मतलब खासकर देखा जाए तो मतलब हिंदी मीडियम से जो लोग होते हैं वो सीसेट में बहुत ज़्यादा रुकते हैं और उनका जी एस वन तो काफ़ी स्ट्रांग रहता है और सीसेट में जस्ट because of math और रीजनिंग का उतना प्रैक्टिस नहीं करते हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जी एस पर देते हैं। इस वजह से कम से कम वो थोड़ा कोशिश करे कि नहीं, थोड़ा भी टाइम, जैसे एक या महीना दो महीना कुछ भी थोड़ा टाइम मिलता है, थोड़ा तो सी सेट पे देना चाहिए यदि वो, क्योंकि वो क्वालिफाइंग मार्क्स आता है उसमें।
तो चलो आज मैं आप लोग को अपने टॉपिक की ओर लेके चलता हूँ। जैसा कि मैं आज प्रॉफिट एंड लॉस स्टार्ट करने वाला हूँ। मैं सबसे पहले मैं आपको इसमें बेसिक क्या प्रॉफिट होता है, क्या लॉस होता है, आज मैं पूरा का पूरा यही डिस्कस करूँगा और दो चार क्वेश्चंस भी बताऊँगा। बेसिक सा क्वेश्चंस रहेगा, क्योंकि पहले मैं आपको बेसिक्स इसका फंडामेंटल्स ही नहीं आपको पता होगा कि प्रॉफिट एंड लॉस कैसे फाइंड किया जाता है और वो दोनों में चीज़ में क्या डिफरेंस आता है। इसके बाद इसमें डिस्काउंट का भी मैटर आता है कि क्या डिस्काउंट होता है, कितना परसेंट छूट दिया जाता है, तो कैसे फाइंड करते हैं। तो ये एक माइंड मेकअप तो आपका ज़रूर होना चाहिए, तभी आपको क्वेश्चंस आगे बनाना चाहिए। तो चलो मैं बेसिक की ओर आप लोग का स्टार्ट करता हूँ जस्ट। अब यहाँ पे जैसे देखा जाए प्रॉफिट एंड लॉस में सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, बेसिक चीज़ समझते हैं कि प्रॉफिट एंड लॉस है क्या चीज़, क्यों हम लोग इसको पढ़ते हैं। ये ज़्यादातर जो भी शॉपकीपर वाले लोग होंगे, मतलब जो दुकान वगैरह करते हैं, वो तो ये सब सारे क्वेश्चंस को ऐसे ही ईजिली हैंडल करते हैं। मतलब उनको फिर प्रॉफिट एंड लॉस में सोचना नहीं रहता, क्योंकि वो ऑलरेडी डेली ये सब चीज़ को डील करते हैं कि किसी भी चीज़ को सौ रुपया में खरीद रहे हैं, डेढ़ सौ में बेच रहे हैं, कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, वो उनका रेगुलर का वर्क है। उनका क्या होता है, कैलकुलेशन भी काफ़ी अच्छा हो जाता है, मतलब वो कंटिन्यूस करते हुए। तो प्रॉफिट एंड लॉस में बेसिकली हम लोग समझेंगे लाभ और हानि, इसी को बोलते हैं हम लोग हिंदी में, लाभ और हानि। तो एक तो पहले तीन टर्म होता है, एक होता है कॉस्ट प्राइस जिसको हम लोग सीपी बोलते हैं और हिंदी में इसको बोला जाता है क्रय मूल्य। एक होता है हमारा एसपी जिसको हम लोग बोलते हैं सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य भी बोला जाता है। और एक हो गया मार्क प्राइस। जो टर्म है, जो टर्मिनोलॉजी है, वो आज मैं आपको रूबरू करा दे रहा हूँ। फिर नेक्स्ट टाइम से मैं जब सीपी और एसपी और एमपी लिखूंगा तो ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि कौन क्रय मूल्य है, कौन विक्रय मूल्य और कौन मार्क प्राइस है। तो वो एक अंडरस्टूड आपको हो जाना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी जब मैथ्स आप बनाते हो तो पूरा का पूरा टर्म नहीं लिखा जाता, कोड वर्ड में ही काम होता है। जितना आप ज़्यादा कोड वर्ड यूज कर रहे हो, जब आप चीज़ों को माइंड में समझना स्टार्ट कर रहे हो। मार्क प्राइस, मार्क प्राइस को हम लोग क्या बोलते हैं, अंकित मूल्य। मार्क प्राइस को कहीं कहीं बुक में आपको फिक्स्ड प्राइस भी लिखा रहेगा, वो वैरी करता है, मतलब फिक्स्ड प्राइस भी बहुत सारे बुक्स में गिवन रहते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, सीपी और एसपी, यहाँ पे जो डिफरेंस, मान लीजिए कोई भी चीज़ सौ रुपये का चीज़ है, उसको आप बेच रहे हो एक सौ बीस रुपये में बेच रहे हो, और उसका अंकित मूल्य रहा हो मान लीजिए डेढ़ सौ रुपया रहा हो, एक एजम्पशन है जस्ट समझने के लिए। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि आपको ट्वेंटी रुपीज़ का क्या हो रहा है, गेन हो रहा है। सौ रुपये का कॉस्ट प्राइस का चीज़ था, उस बुक को आप एक सौ बीस में सेल किए हो और उसका मार्क प्राइस कितना था बुक का, डेढ़ सौ रुपया था। तो ये जो बीस रुपये आपको जो दिख रहा है, यही हमारा प्रॉफिट है।
जिसको हम लोग लाभ बोलते हैं। तो लाभ के केस में क्या देखा जाता है कि हमेशा सेलिंग प्राइस ज़्यादा होता है कॉस्ट प्राइस से, और जब हानि का केस होगा, लॉस का केस आएगा तो सेलिंग प्राइस कम होगा। सौ रुपये का बुक रहेगा तो उसको अस्सी रुपये में ही सेल करेगा, सत्तर रुपये में ही सेल करेगा, मतलब कहीं ना कहीं सेलिंग प्राइस कम रहेगा। अब यहाँ पे अब ये जो सेलिंग प्राइस और मार्केट मार्क प्राइस के बीच में जो डिफरेंस है थर्टी रुपीज़ का, ये थर्टी रुपीज़ क्या है? डिस्काउंट, जिसको हम लोग हिंदी में छूट भी बोलते हैं। तो फर्स्ट मैं आपको सबसे पहले बस बेसिक टर्म, जो भी क्रयमूल्य विक्रयमूल्य क्या टर्म है, क्या चीज़ों हैं, उसका एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको दे रहा हूँ, तभी मैं क्वेश्चंस की ओर चलूँगा। फिर मतलब कोई भी चीज़ का सौ रुपये दाम है, उसको यदि हम एक सौ बीस रुपये में सेल कर रहे हैं और उसका अंकित मूल्य डेढ़ सौ रुपये रहा हो, तो यहाँ पे जो बीस रुपये आपको दिख रहा है यही आपका प्रॉफिट है। तो यहाँ से एक प्रॉफिट का फॉर्मूला बन जाता है। फॉर्मूला तो आपको याद वैसे बस समझने के लिए रखना चाहिए। प्रॉफिट बराबर हम लोग बोल सकते हैं S P minus C P, मतलब विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। ये सब फॉर्मूला वगैरह हम लोग तब लिखते थे जब नाइन टेंथ का बच्चा होता है, मतलब एट नाइन टेंथ में पढ़ रहा था, उसको पूरा लिखना पड़ता था। मतलब अभी आप जब क्वेश्चंस बनाओगे, मैं आपको बस स्टार्टिंग में समझाने के लिए लिख भी रहा हूँ, जब क्वेश्चन बनाया जाता तो वो फॉर्मूला भी नहीं लिखा जाता, मतलब प्रॉफिट बराबर ये हम नहीं लिखेंगे S P minus C P, direct हम घटाएंगे एक सौ बीस माइनस सौ, एक सौ तीस माइनस दस, मतलब जो भी उसका वैल्यू आएगा वो करेंगे। बस वो डेटा पे इफेक्ट करता है कि क्या डेटा दिया हुआ है। उसी तरह से लॉस यदि मान लीजिए होता तो लॉस बराबर हम लोग क्या बोलेंगे, रिवर्स हो जाएगा, सीपी माइनस एसपी हो जाएगा। प्रॉफिट के केस में विक्रय मूल्य बड़ा होता है, क्रय मूल्य कम होता है, और लॉस के केस में क्या हो गया, विक्रय मूल्य छोटा होगा, क्रय मूल्य बड़ा होगा, तो जो बड़ा होगा उसी में माइनस करेंगे, तो ये हमारा बन जाएगा क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। अब उसी तरह से डिस्काउंट का बात हम जो लास्ट में देख रहे थे डिस्काउंट, तो डिस्काउंट का वैल्यू क्या आ गया, कहीं ना कहीं यहाँ पे डिस्काउंट बराबर हमको दिख रहा है MP minus SP. MP का बोला जाए तो एमपी को हम लोग अंकित मूल्य भी बोलते हैं, माइनस विक्रय मूल्य। मतलब चीज़ों का दाम यदि ढाई सौ रुपया उसको दो सौ रुपये में सेल कर रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको पचास रुपये का प्रॉफ डिस्काउंट दे रहे हो उसमें, मतलब ढाई सौ रुपये उसमें फिक्स प्राइस किया गया है और उसको टू हंड्रेड में आप सेल कर रहे हो तो फिफ्टी रुपीज़ का आप उसको डिस्काउंट दे रहे हो। डिस्काउंट परसेंटेज बोलेगा तो fifty by two fifty into hundred निकाल लेंगे। तो ये अब हम लोग इसमें परसेंटेज कैसे निकालते हैं, जस्ट इसके बाद ही हम लोग देखेंगे कि इसका परसेंटेज कैसे फाइंड होता है। मान लीजिए आपको क्रय मूल्य प्रॉफिट परसेंटेज निकालना हो प्रॉफिट परसेंटेज, तो आपका जो प्रॉफिट हो रहा है, जितना भी रुपया हो रहा है, डिवाइड बाई सीपी, जिसको हम लोग क्रय मूल्य भी बोलते हैं। प्रॉफिट और लॉस परसेंटेज हमेशा क्रय मूल्य पर निकलता है, ये माइंड में हमेशा याद रखना, मतलब प्रॉफिट और लॉस परसेंटेज हमेशा सीपी पर ही निकलता है। लेकिन कभी-कभी एग्जामिनेशन में क्वेश्चन ये भी आया हुआ है कि find the profit percentage on the basis of selling price, selling price पे भी प्रॉफिट परसेंट निकालना होता है, और ये क्वेश्चन सीजीएल में काफ़ी पूछा गया भी है। लॉस परसेंट निकालना हो, हानि का प्रतिशत, तो हानि प्रतिशत क्या हो जाएगा, जो भी हानि होगा या लॉस डिवाइड बाई सीपी, मतलब क्रय मूल्य जो उसका रहा होगा, और इंटू हंड्रेड। हंड्रेड इसलिए मल्टीप्लाई करते हैं, ये परसेंटेज में बना देता है इसलिए। और उसके बाद आपको इधर डिस्काउंट निकालना हो, परसेंटेज डिस्काउंट का परसेंटेज निकालना हो, तो डिस्काउंट जो भी आप दे रहे हो, मान लीजिए ढाई सौ का चीज़ अभी जैसे बता रहे थे दो सौ में बेच रहे हो, तो discount divided by mark price, जो भी उसका अंकित मूल्य हो, ये भी याद रखना हमेशा डिस्काउंट परसेंटेज हमेशा मार्क प्राइस पे निकलता है, ना कि सेलिंग प्राइस पे निकलता है। ये आपको याद रखना होगा, ये अंडरस्टूड रहना होगा। जब पेपर हम लोग बनाते हैं, जब क्वेश्चन सवाल आएंगे तो वहाँ पे ना तो कोई फार्मूला यूज होगा ना कुछ यूज होगा, डायरेक्ट जो डेटा गिवन होगा उसी डेटा पे वर्क करके क्वेश्चन बनाया जाता है। तो यहाँ पे डिस्काउंट परसेंटेज निकालना हो तो discount divided by M P into hundred करेंगे तो ये हो गया अंकित मूल्य, एमपी का मतलब अंकित मूल्य हो गया। तो यही सारा टर्म है, मतलब कुछ नहीं ज़्यादा। कितना टर्म दिख रहा है आपको, प्रॉफिट दिख रहा है, लॉस दिख रहा है, डिस्काउंट परसेंटेज दिख रहा है। प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट प्राइस में भी हो सकता है, परसेंटेज में भी हो सकता है। सीपी, एसपी और एमपी, जिसको सीपी को हम लोग क्रय मूल्य बोलते हैं वो कहीं ना कहीं परसेंटेज में तो नहीं रहता, वो रुपीस में ही रहता है। एसपी तुम्हारा कहीं ना कहीं रुपीस में ही होगा, बट प्रॉफिट और डिस्काउंट और लॉस ये तीनों आपका रुपीस में भी पूछा जा सकता है और परसेंटेज में भी पूछा जा सकता है। तो यही छः टर्म है, इसी छः टर्म पे पूरा चार सौ और पाँच सौ क्वेश्चन बनता है। बस क्वेश्चन में फ़र्क यही रहेगा, शुरुआत में आपको थोड़ा इजी इजी टाइप का क्वेश्चंस मिलता है। जो भी छोटे एग्जाम्स होते हैं उसमें बस सिंपल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि कॉस्ट प्राइस गिवन है, लॉस परसेंटेज गिवन है, बताइए सेलिंग प्राइस क्या होगा, मतलब विक्रय मूल्य क्या होगा, क्रय मूल्य दे देगा, परसेंटेज दे देगा, विक्रय मूल्य पूछेगा। मतलब छोटे एग्जाम में ऐसा देखा जाता है। बट थोड़ा सा जैसे ही एग्जाम में और थोड़ा बढ़ते हैं तो वो क्या करता है, बस आपका लॉस परसेंटेज, क्रय मूल्य, अंकित मूल्य सब कुछ को मिक्स करेगा, बस एक चीज़ फाइंड में पूछेगा डिस्काउंट परसेंटेज बताइए कितना होगा, तो वो थोड़ा सा क्वेश्चंस को बढ़ाएगा वो, मतलब ऐसा नहीं कि मतलब ईजी डाटा को देकर ही। तो डिफर यही होता है और कुछ नहीं होता है। जैसे जितने भी सारे आप एग्जाम देते हो, चाहे वो सी सेट का ही पेपर क्यों ना हो, चाहे वो सी डी एस का ही पेपर क्यों ना हो, चाहे वो एस एस सी या रेलवे का ही क्यों ना रहे, एग्जाम टू एग्जाम बस वेरी करता है क्या है, क्वेश्चंस का लेंथ थोड़ा बढ़ता है और उसको सही समझकर तो आपको इनिशियली जो भी स्टार्ट कर रहे हैं तो उनको तो फंडामेंटल्स पहले अच्छा होना चाहिए। उनको कोई भी टॉपिक्स का कम से कम हंड्रेड ईजी क्वेश्चंस में इतना कमांड होना चाहिए कि वो ईजी क्वेश्चंस में कभी गलती ना हो। फिर आप इसमें से सौ, दो सौ और मॉडरेट क्वेश्चन बनाइए और सौ टफ क्वेश्चंस भी बना लीजिए। ये तीन सेक्शन तो आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि जब तक आपका ईजी अच्छा नहीं होगा तो मॉडरेट में तो आप और भी फंसोगे, मॉडरेट भी अच्छा नहीं होगा तब तो टफ में तो और ज़्यादा फंसोगे। तो ये चीज़ को ध्यान रखते हुए कि मतलब कोई भी टॉपिक पढ़ रहा हो उसमें तो मिनिमम 300 या 400 क्वेश्चंस तो आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा, चाहे वो एक बार करो दो बार, जितना बार करते हो वो आपके लिए अच्छा है। इसी तरीके से ताकि मतलब आपको ये सारा चीज़ मेथड प्रोसेस सब कुछ मतलब माइंड मेकअप आपका कहीं ना कहीं बैठ जाए तो बनाया जाता है। चलिए अब मैं आपको क्वेश्चंस के माध्यम से आपको ये प्रॉफिट लॉस परसेंटेज ये सब सारे के कैसे यूज होगा, और सबसे बड़ा चीज़ मैं जो परसेंटेज आपको स्टार्टिंग में पढ़ाया हूँ उसका सबसे ज़्यादा यूसेज मतलब इसी में आपको देखने को मिलेगा कि कैसे उसका यूसेज करते हैं, फ्रैक्शन वैल्यू का जो दिया हुआ रहता है। क्योंकि जब आपको प्रॉफिट लॉस परसेंट एक सिंपल, जब आपका एक सिंपल क्वेश्चन ऐसा ही है, जब प्रॉफिट परसेंट ट्वेंटी परसेंट हो या थर्टी परसेंट रहेगा, इस तरह का डाटा रहा, पाँच परसेंट रहा या दस परसेंट रहा, ऐसा डाटा रहेगा, प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट कुछ भी रहा तो आप इजीली क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, बनता भी है वो। बट आपका जैसे ही प्रॉफिट परसेंट वो घुमाएगा थोड़ा, साढ़े बारह परसेंट प्रॉफिट परसेंट में लाएगा, साढ़े सैंतीस percent, fifty seven one by seven percent, eighty seven one by seven percent, eighty seven one by two percent, साढ़े बासठ, इसके बाद हो गया चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट, सोलह दो बटा तीन। तो जब ऐसे डाटा आना स्टार्ट होते हैं और ऐसे आ भी रहे हैं, ऐसा नहीं कि नहीं आ रहा है, वो ज़माना चला गया जो बीस और तीस और पाँच और दस परसेंट आपको मिलेगा ईजी टाइप का क्वेश्चंस और आप जल्दी बना के चले जाते हो। लेकिन जब साढ़े बारह और साढ़े सैंतीस ये सब मिलना चालू होगा ना, तो आप इसका फ्रैक्शन वैल्यू को नहीं यूज करोगे, फिर आप सौ मान के बनाते ही रह जाओगे। जनरली प्रॉफिट लॉस में क्या होता है, प्रॉफिट एंड लॉस चैप्टर में बच्चे जनरली सौ मान के बहुत बनाते हैं और बहुत प्रैक्टिस भी करते हैं, लेकिन उनका तो एक हद तक मतलब ठीक ठाक क्वेश्चन बनता है जब इंटीजर में परसेंटेज का वैल्यू रहता है, लेकिन जैसे ही उनका परसेंटेज का वैल्यू फ्रैक्शन में आना चालू होता है फिर वो सौ मानना भी व्यर्थ हो जाता है। सौ मान कर फिर बनाओगे तो बन तो जाएगा, लेकिन दो मिनट भी जा सकता है, पता भी नहीं चलेगा। तो आप एक मेथड पे मत स्ट्रिक्ट रहिए, जैसा क्वेश्चन हो आप मेथड को भी चेंज करिए। ये नहीं कि मतलब एक पार्टिकुलर मेथड से बना रहे तो बस उसी मेथड से बनेगा। तो वही चीज़ मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ यहाँ पे कि कैसे उस चीज़ को देखते हैं हम लोग। अब एक सिंपल सवाल दो तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे प्रॉफिट परसेंट गिवन हो, बीस प्रतिशत दिया हुआ है और सेलिंग प्राइस मान के चलते हैं, इसका कुछ दिया हुआ है ऐसा मान के चलो साठ रुपये दिया हुआ है। पूछ रहा है सीपी कितना होगा, कोई भी वस्तु को बेच रहे हैं साठ रुपये तो बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, उसका लैंग्वेज क्या होगा? किसी भी वस्तु को साठ रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है तो बताइए कि उसका क्रय मूल्य क्या रहा होगा। तो हम लोग जनरली क्या सोचेंगे, ये बीस प्रतिशत है तो इसको एक बटा पाँच तो समझ ही सकते हैं, मतलब पाँच रुपये उसका यदि सीपी है तो एक रुपया क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। तो मतलब टोटल बेच कितना में रहे हैं उसको, छः में, पाँच प्लस एक छः में, छः बराबर साठ, तो पाँच बराबर कहीं ना कहीं पचास होगा कि नहीं, और एक बराबर दस, मतलब आप दस रुपये का प्रॉफिट कर रहे हो और पचास का उसका कॉस्ट प्राइस है, टोटल सेल कितना में कर रहे हो, साठ में सेल कर रहे हो। तो यही सारा बेसिक चीज़ होता है कि कैसे क्वेश्चंस को, इसमें को बहुत सारे लोग ऐसे भी बना सकते हैं कि मान लेते हैं कि सी पी सौ रुपया हो और उसका एस पी कितना हो जाएगा एक सौ बीस। मान लीजिए क्वेश्चन ऐसा कुछ सेट हो, बच्चे जनरली ऐसे भी बनाते हैं, प्रॉफिट परसेंट दिया हुआ है बीस परसेंट और उसका सेलिंग प्राइस उसको दे दिए हम सात सौ बीस, तो पूछा है सी पी उसको, तो वो क्या सोचता है कि ये बीस दिया हुआ है, सौ मान के बनाएंगे, सौ और एक सौ बीस, तो एक सौ बीस का वैल्यू सात सौ, तो सौ का वैल्यू निकाल लेते हैं डायरेक्ट, उसका आ जाता है छः सौ। यहाँ तक तो ठीक है लग रहा है उसको बनाने में, लेकिन अब ये कहाँ पे डिफ़िकल्टी होगा वो बस मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि सौ और एक सौ बीस, सौ मानकर बनाने में एक हद तक ये सही हुआ भी और बना भी जल्दी, बट कहाँ पे जल्दी नहीं बनेगा बस वही चीज़ आपको बताना है, उसी के लिए मैं यहाँ पे आया हुआ हूँ। अब जैसे कि मान लीजिए प्रॉफिट परसेंट हम आपको गिवन कर देते हैं कुछ भी साढ़े बारह प्रतिशत, और उसको सेल कर रहे हो आप, उसका सेलिंग प्राइस मान के चलो होता है इक्यासी रुपया, तो सीपी बताइए कितना होगा। तो आप यहाँ पे साढ़े बारह पर आप सौ मान के बनाएंगे तो कोई भी बच्चा इसको सौ मान के बनाएगा तो उसको बहुत डिफिकल्टी और टाइम भी लगेगा। अब यहाँ पर साढ़े बारह प्रतिशत को उसको फ्रैक्शन वैल्यू यूज करना ही पड़ेगा, एक बटा आठ, मतलब आठ रुपये का वस्तु है तो एक रुपये ज़्यादा में बेच रहे हैं, लाभ हो रहा है, तो नौ में सेल कर रहा है तो नौ का वैल्यू कहीं ना कहीं एटी वन है, तो एक का वैल्यू कितना हो गया नौ, तो आठ यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा बहत्तर, मतलब उसका दाम कितना है cost price seventy two rupees. तो ऐसे ही क्वेश्चंस होते हैं, आपका कुछ ज़्यादा इसमें सोचना भी नहीं है। अब जैसे यहाँ पे एक फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, जस्ट बेसिक्स क्वेश्चन ही है, ज़्यादा टफ भी नहीं होगा ये। uh, एक व्यक्ति ने बारह वस्तुओं को बारह रुपये में खरीद कर, बारह वस्तु बारह रुपये में खरीदे हो तुम, तो एक वस्तु का दाम कहीं ना कहीं एक रुपया होगा।
और 1.25 रुपये प्रति वस्तु के भाव से बेच दिया। बेचे कितना हो एक वस्तु को? 1.25 रुपीज़ में। तो यहाँ पे लाभ कर रहे हो कि हानि कर रहे हो? एक रुपये में खरीदे एक वस्तु को और बेच दिए 1.25 में, तो कहीं ना कहीं 0.25 का लाभ हो रहा है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ दिख रहा होगा 0.25 का लाभ हो रहा है। कितने में हो रहा है? एक रुपये में। तो सौ प्रतिशत निकालने के लिए सौ से गुना करते हैं, मतलब पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में आए हुए हैं। ऐसा नहीं कि मतलब मैं ऊपर से क्वेश्चंस लाया हूँ ये कहीं से, ये कहीं ना कहीं कोई ना कोई एग्जाम में पूछा ही गया है। अब पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बेसिक में आप कहीं ना कहीं ये सब जो सारा चीज़ मैं समझाया हूँ, मतलब इस सब चीज़ पे तो आपको मतलब एक फोकस रखना ही पड़ेगा, क्योंकि और ये सारे चीज़ का यूसेज जब मैं क्वेश्चंस कराऊंगा आपको तब वहाँ पे दिखेगा कैसे ये सारे चीज़ यूज हो रहा है, कि कैसे जब परसेंटेज का वैल्यू कुछ और फ्रैक्शन में होता है तो वहाँ पे हम कैसे किस मेथड से बनाते हैं, क्योंकि क्वेश्चंस के माध्यम से ही आपको पूरा का पूरा मेथड क्लियर होगा कि कौन सा मेथड कहाँ पे क्या अप्लाई करना चाहिए। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, किसी वस्तु को बहत्तर रुपये में बेचने पर सेवेंटी टू रुपीज़ में सेल कर रहे हैं तो दस परसेंट का लॉस हो रहा है, तो पाँच परसेंट का लाभ करने के लिए उसको कितना में बेचेंगे। तो ये दस परसेंट और पाँच परसेंट डालता है तो आप सौ भी मान के तो जल्दी कर ही सकते हो, मतलब सौ का चीज़ कहीं ना कहीं नब्बे में बेच रहे हो आप, तो नाइन्टी का वैल्यू आपको दिख रहा है सेवेंटी टू, तो एक का वैल्यू कितना दिखेगा सेवेंटी टू बाई नब्बे। हमको लाभ कितना करना है पाँच परसेंट, तो कहीं ना कहीं कितना बेचेंगे एक सौ पाँच में बेचना पड़ेगा हमको। नौ आठ ही बहत्तर, नौ दहे के नब्बे, योग्य चार, योग्य पाँच, इक्कीस बचे, और इक्कीस गुना चार कितना होता है चौरासी। ये एक मेथड हो गया। इसमें परसेंटेज का फ्रैक्शन वैल्यू को भी यूज करके बनाया जा सकता है, ऐसा तो नहीं कि उससे नहीं बनेगा, उससे ही बनेगा, जिससे भी आप बना सकते हो। मतलब ये क्वेश्चंस को कि एक एक बटा दस हो गया, दस का चीज़ कहीं ना कहीं नौ में सेल कर रहा है, नौ बराबर बहत्तर, तो एक बराबर आठ, और पाँच परसेंट का लाभ करना है तो पाँच परसेंट का लाभ करने के लिए उसको कितना बेचोगे, उसको कहीं ना कहीं फिर बढ़ाना पड़ेगा, एक बटा बीस मानना पड़ेगा, तो इक्कीस का वैल्यू, तो इक्कीस ट्वेंटी वन मतलब यहाँ पे कहीं ना कहीं निकालना पड़ेगा इसको। इसमें ये मेथड लगाने से थोड़ा आपको टाइम भी जाएगा, देखा जा रहा है तो, क्योंकि वहाँ पे दोनों को कॉस्ट प्राइस इक्वल करने के लिए एक तो एक बटा दस है और एक एक का एक बटा पाँच है, तो दोनों को इक्वेट ही करना पड़ेगा, मतलब कहीं ना कहीं दोनों का डिनोमिनेटर में दस ही रखना होगा। जब इसको दस करने के लिए फिर इसमें दो से मल्टीप्लाई, मतलब टू बाई टेन हो जाएगा। तो ये सारा चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि कब कौन सा मेथड कहाँ पे अप्लाई करेंगे। इसमें क्वेश्चन थोड़ा विजुअल नहीं हो रहा है, बट आपको बताया जा सकता है कि उसको सिक्स फिफ्टी वन में सेल कर रहा है, मतलब सेलिंग प्राइस कितना गिवन है छः सौ इक्यावन रुपया, और लॉस कितने का हो रहा है जब इंटीजर में डाटा देखो तो आपको डायरेक्ट सौ भी मान के बनाओगे बनेगा। वो उसका यूज होता है, ये सब साढ़े बारह के टाइम में यूज होता है, वो वो उस टाइम नहीं यूज होता है, वो जब ऐसा परसेंटेज होता है ना तब यूज होता है। अब ये क्या बोल रहा है कि वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, सात परसेंट का लॉस, मतलब कहीं ना कहीं सौ का चीज़ नाइन्टी थ्री में सेल कर रहे हो तो नाइन्टी थ्री का वैल्यू सिक्स फाइव वन है, तो एक का वैल्यू कितना होगा छः पाँच एक बटा नाइन्टी थ्री। अब जैसे कोई भी चीज़ का डिवीजन आप देते हो तो कैसे दिख रहा है कि ये कितना बार में कटेगा, हमको कुछ दिमाग लगाना है। तो तीन का कौन सा मल्टीपल करेंगे कि लास्ट में वन आएगा, तीन का तीन के साथ गुना करेंगे तो वन नहीं आएगा, पाँच के साथ करेंगे नहीं आएगा, छः के साथ भी करेंगे नहीं आएगा, लेकिन सात के साथ करेंगे तो गुना हो जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं ये सात बार में कट रहा होगा टोटल। अब सात बार में काटोगे तो तुरंत कट जाएगा। तो ये सब तरीका होता है सोचने का कि कोई भी चीज़ आपको डिवीजन मिला, अब वहाँ पे दिख रहा है कि हमको छः सौ इक्यावन बटा नाइन्टी थ्री है और ये इसको कटना ही है, ऐसा क्योंकि नंबर है पूरा इंटीजर में, ऑप्शन में इंटीजर में आंसर है, डेसिमल में है नहीं। जब इसको पूरा का पूरा कटना ही है तो कहीं ना कहीं ये तीन का कौन सा मल्टीपल एक बना रहा है, तो वो सातवां ही मल्टीपल एक बना रहा है और सात से कट भी जा रहा है, मतलब सौ यूनिट का वैल्यू सात सौ हो जाएगा, मतलब उसका कॉस्ट प्राइस कितना रहा होगा, सात सौ रुपये रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हो, एक वस्तु, एक व्यक्ति है, एक टाइप मशीन बारह सौ रुपये में, मतलब एक बारह सौ रुपये में टाइप मशीन खरीदता है टाइपिंग के लिए। टाइपिंग का टेस्ट आप लोग को तो ये एसएससी एग्जाम में होता ही है काफ़ी। बारह सौ रुपये में क्या खरीदा, एक टाइप मशीन खरीदता है और उसको मरम्मत कराने के लिए, मतलब उसको बनाने के लिए फिर से उसको और दो सौ रुपये का कॉस्ट पड़ता है, तो टोटल उसको खर्च कितना पड़ा, चौदह सौ रुपये लग गया, क्योंकि खरीदा तो, तो बारह सौ में और फिर दो सौ उसको मरम्मत में किया और सोलह सौ अस्सी में बेच दिया। तो यहाँ तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉफिट ही कमाया, लॉस तो नहीं हुआ उसको। चौदह सौ में टोटल उसका कॉस्ट लगा और सोलह सौ अस्सी में बेच दिया, तो लाभ कितना हो गया उसको, दो सौ अस्सी रुपये दिख रहा है लाभ, दोनों को डिफरेंस करेंगे तो, और कितना में चौदह सौ, तो प्रतिशत निकालने के लिए क्या करते हो हम लोग, सौ से मल्टीप्लाई, तो ये चौदह दूनी अट्ठाईस, मतलब बीस परसेंट का कहीं ना कहीं वो प्रॉफिट कर रहा है। मतलब बेसिक आज मैं बस आप लोग को बस एक फंडामेंटल समझाना था कि कैसे क्या होता है, फिर कल से क्वेश्चंस का लेवल धीरे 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 बढ़ाएंगे और उसको भी सही तरीके से कंप्लीट किया जाएगा आपको। मतलब आप कंटिन्यूसली इस पर वर्क करते हो और आप खुद भी प्रैक्टिस कर रहे हो, तब आपको पता चलेगा कि हाँ क्वेश्चंस कैसे अटैम्प्ट किया जाता है, कैसे बनाया जाता है। ये एक बहुत बेहतरीन सवाल है और ये कोई भी एग्जाम में आ सकता है। ये तो बस एक डाटा के ऊपर है, ऐसा बहुत सारा डाटा क्रिएट होता है। क्या है क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन को कभी भी मेथड से नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि मेथड से बनाओगे तो बहुत समय लग जाएगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनता है, बट इसमें इसको ऑप्शन से बनाओगे तो बहुत जल्दी बनेगा। ये ऑप्शन बेसिस वाला क्वेश्चन है।
अभी ऑप्शन बेसिस में क्वेश्चंस क्यों है, क्योंकि बोल रहा है कि घड़ी को एक सौ रुपये में सेल किए हैं। एक सौ रुपये में सेल करने पे क्या होता है, यदि लाभ का प्रतिशत जितना प्रॉफिट परसेंट है उतना ही हमारा सीपी भी है, दोनों बराबर है। मतलब साठ रुपये की चीज़ है तो साठ रुपये का लाभ भी हो रहा है, अस्सी रुपये की चीज़ है तो अस्सी रुपये का लाभ, अस्सी प्रतिशत का लाभ भी हो रहा है, मतलब दोनों इक्वल है। तो ऐसा क्वेश्चन कहीं भी जनरेट हो सकता है। ये डाटा एक सौ चौवालीस है तो कुछ और भी हो सकता है। तो मैं आपको जस्ट एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि मान लेते हैं कि दस प्रतिशत का लाभ हो, दस रुपये का चीज़ हो, तो उस चीज़ को कितना में सेल करेंगे, कहीं नहीं ग्यारह रुपये में सेल हो रहा होगा। बीस प्रतिशत का लाभ हो और बीस रुपये का चीज़ रहे कॉस्ट प्राइस, एक तरफ मैं ये प्रॉफिट परसेंट लिख दे रहा हूँ और एक तरफ ये सीपी है, तो ये कहीं ना कहीं बीस रुपये का बीस प्रतिशत कितना होगा, चार, तो चौबीस रुपये में सेल होगा। तो एक ये भी डाटा आपको मिल सकता है। तीस प्रतिशत का लाभ हो और तीस रुपये का क्रैमुल उसका रहे तो कितना में सेल करोगे, कहीं ना कहीं उनचालीस रुपये में सेल करोगे। उसी तरह से चालीस प्रतिशत का लाभ आपको चाहिए, चालीस रुपये का चीज़ भी है तो कितना में सेल करना होगा इसको, चालीस का चालीस प्रतिशत निकालने के लिए आपको कितना आएगा, सोलह, मतलब कहीं ना कहीं छप्पन रुपये में सेल होगा ये। पचास का प्रतिशत का पचास, पचास पच्चीस, मतलब कहीं ना कहीं पचहत्तर रुपये में सेल होगा। साठ प्रतिशत और साठ रुपये का चीज़ हो, क्रैमुल हो उसका, तो साठ मतलब छत्तीस, नाइन्टी सिक्स। उसी तरह से सत्तर में भी जाएंगे, सत्तर परसेंट का लाभ सेवेंटी रुपीज़ का चीज़ कोई रहे तो सत्तर उनचास, फोर्टी नाइन, मतलब एक सौ उन्नीस, इसमें फोर्टी नाइन करेंगे तो एक सौ क्या आएगा, उन्नीस आएगा। अब उसी तरह से जब अस्सी और अस्सी वाला डाटा जब लोगे ना, अस्सी प्रतिशत का लाभ चाहते हैं और अस्सी रुपये का क्रैमुल भी है, तो इसी का आएगा एक सौ चौवालीस। और यहाँ पे ऑप्शन से जानना था कि अगर सेवेंटी टू का सेवेंटी टू प्रतिशत निकालेंगे तो ये नहीं होगा, क्योंकि सेवेंटी टू का सेवेंटी टू प्रतिशत निकालेंगे तो ये आ जाएगा तुम्हारा डेसिमल में, लेकिन जैसे ही अस्सी का अस्सी प्रतिशत निकाल के जोड़ेंगे तो ये एक सौ चौवालीस के बराबर हो जाएगा, तो यही आंसर हो सकता है, सौ वाला होगा नहीं। जब हमको ऑप्शन टू में ही मिल गया तो हम क्यों आगे चेक करेंगे। तो ये सारा चीज़ था बस आपको समझाने के लिए, मतलब कैसे ये सारा बेसिक क्वेश्चन बनता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट था, ये जो लास्ट में क्वेश्चन था, ये कहीं भी किसी भी एग्जाम में, वन डे एग्जाम में तो आना ही इसको ज़रूरी है। और वो बस डाटा को चेंज करेगा, कभी ग्यारह देगा तो कभी चौबीस देगा, कभी थर्टी नाइन, कभी फिफ्टी सिक्स। आज मैं आपको इतने ही तक रखता हूँ। नेक्स्ट क्लास में मैं और भी कुछ क्वेश्चंस लेकर आऊँगा जिसमें आप सही तरीके से इसको प्रैक्टिस कर पाओगे और समझ भी पाओगे। मिलता हूँ अगले क्लास में, आज के लिए धन्यवाद।
कहाँ पे है सर? Stop recording.